Hello students, today we will study Maths of Standard A. Chapter No.1 Rational Numbers Last lecture में हम लोगों ने Exercise 1.1 किया था, now we will do Exercise 1.2 In 1.2, number line represent करने, आपको number line कैसे बनानी है? Rational number के लिए, वो मैं आपको explain करती हूँ First, आपको normal number lines पढ़ चुके हैं, then integer राली negative positive number की भी आप number line study कर चुके हैं, in previous classes में Now, we will study Rational Numbers Okay, so Rational Numbers के लिए, Rational Numbers पे you all know, यहाँ पर negative numbers भी होते हैं, positive numbers भी होते हैं First, आपको क्या देखना है? 7, 5, 4 So, 7, 5, 4, it means इसको अगर तूम integer में change करें, या mixed fraction में change करें, तो यह हो जाएगा, 4 बन्जा 4, 3, 5, 4 Okay, यह number के हमारे पास है So, यहाँ पर हमको obviously पता चल भाए है कि 1 देजे क्याएगा और 1 के बार यह number है Okay, तो यहाँ पर हमको negative, यह positive number है, तो हमको negative number जाने कि तो जरूर नहीं है यहाँ से हमें 0 लिया और यहाँ से minus 1 है Okay, यहाँ पर हमको 1 के आगे चलना है तो यहाँ हमने ले जाए यह positive number 1 And उसके बार 3 by 4 है तो 3 by 4 से अगर हम यहाँ से क्याप करें To catch हो सकता है यादि यहाँ पर हम 1 by 4, 2 by 4, 3 by 4 and 4 by 4 कर सकते हैं यादि अगर 7 by 4 को ले हम तो यहाँ से हम start कर सकते हैं 1 by 4, 2 by 4, 3 by 4 यहाँ हमाना number आया है यहाँ 4 by 4 is equal to 1 होगा Then यादि यहाँ हमने 5 by 4, 6 by 4 and this 7 by 4 and this number 2 or 8 by 4 is equal to 2 यादि यहाँ हम यहाँ हम यहाँ पर हम यहाँ पर हम यहाँ पर 7 by 4 यही number represent करना था, कमारा यह number यह number यह इस जगा पर आया इसको underline कर दिया, या फिर यह circle कर दिया था कि हमको पता चली कि हमको कुंसा number डिकाना था 7 by 4 हमने यह number line पर represent करना था बस इतना ही करना है, इसली है न, कुछ भी नहीं है इसमें यहाँ पर माइनस 5 by 6 है माइनस 5 by 6, यहाँ पर पता चली का है कि यह negative number है यहाँ पर 0 और यहाँ पर हमको negative numbers में जाना है यहाँ पर यह positive number बाने अब यहाँ पर positive था तो हमने 0 के इस साइड कि यह pigments हमने right-hand side किया यहाँ पर negative number है तो हम यह left-hand side जाहेंगे यह properly आपको ध्यान रखना है अगर आप negative पर positive के set चलेगे तो आपका wrong हो जाएगा आपको 0 denote करना जरूरी है 0 stat left में है तो आपका हुआ negative right में है तो positive इसके लिए आपको number नहीं पर 0 बताना जरूरी है पर यह 5 by 6 है तो हमने यहाँ से stat किया 1 by 6, 2 by 6, 3 by 6, 4 by 6 and 5 by 6 यहाँ पर हो बया 6 by 6, it means 1 तो यह number आपको represent करना का स्वामने इसको circle करके बताया कि यह number नहीं represent के हो understand हुआ होगा आपको number line का सेम इसी के application number 2 है represent minus 2 by 11 minus 5 by 11 minus 9 by 11 अब को number line सेम जैसे यहाँ पर हमको दीखी रहे है यह negative numbers है तो 0 के left hand side आएगा तो यहाँ पर हमने 0 डाला यह positive number का 1 तो यहाँ पर हम start करेंगे 11 नीचे denominator तो हमने यहाँ पर 1 से start किया 1 by 11, 2 by 11, 3 by 11, 4 by 11, 5 by 11, 6 by 11, 7 by 11, 8 by 11 and 9 by 11 तो झुब कुपुँशी number को देसे कर सेmer 1st 2 by 11 then 5 by 11 10, 9 by 11 These are numbers जो अगने number line पर डाएगा रीचे ridge है Understand ? fajशे number 3 Write 5 traditional numbers which are smaller than 2 smaller than 2 अब यहाँ पर number 9 कादर आप देख रहो हो यहाँ पर देखो suppose यह number 2 8 by 4 यहाँ पर number 2 आया अब 2 से smaller number तो यहाँ जितने भी number होंगे 2K left hand side जितने भी number से rational number तो साले 2 से smaller understand तो आप इसमें से point भी number लिख सकते हो यहाँ पर इतने लिखने को बोड़ा 5 national numbers बता है लिखने के लिए आप इसमें से point भी number लिख सकते हो यहाँ से भी लिख सकते हो क्योंकि यह 6 by 6 equals 1 हुआ 10 minus 7 by 6 minus 8 by 6 काहां तर जाएंगे 5 by 6 पे 2 होगा minus 2 होगा वो भी हो सकता है क्योंकि अंगल इतना क्या है 2 से smaller तो आप इसमें से कोई भी 5 numbers लिख सकते हो कोई सब को समझे दिख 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 इसके से, okay तो हमको यहां पर इसके इन दोनों के बीच के number निकालने सब्सक्राइब दिला होगा है अग्डों और इसके बीच के rational numbers निकालने यहां पर भी देख यह 1 by 11 कर minus 1 by 11 and minus 9 by 11 के बीच के number निकालने हमारी easy का होगा जो हमने denominator same करना okay, denominator same होगा तो हम आराम से easily method से हम rational number 5 कर सकते तो first हमने यहां पर denominator same करना है तो हम यहां क्या करेंगे यह पहले की classes में आप पर चुके हो अप denominator है जो हम multiply कर लेंगे यहां पर 5 कुजा किया और यहां पर हमने 5 से multiply किया okay, क्याकि हमने इस number में 2 से multiply किया और इस number में 5 से multiply किया ताकि यहां पर 5 हुजा होगी है 2 पाइसा तो यह क्या होगे हमारे पास minus 4 by 10 and 5 by 10 okay, क्याकि प्रश्ना को निकालना है इतना 10 integers निकालना है अब इसमें से हम देखे हैं तो हमको form दिखाई दे रहे between numbers तो हम इसको एक number और बढ़ा लेते हैं and 5 multiply by 10 and 10 multiply by 10 दिनों भी नहीं ज़र तो 7 देखे बाता है so, यहां पर क्या हो रहे है यह number हुआ minus 8 by 20 and 10 by 20 okay, अब इसके बीच के आप बहुत सारे number लिख सकते हो अब minus 8 by 20 के बाद क्या हो जाएगा 7 by 20 6 by 20 5 by 20 4 by 20 3 by 20 2 by 20 1 by 20 1 by 20 positive numbers है 1 by 20 2 by 20 3 by 20 कितने ही number हो गया है कितना है can तो हम count करके लिख सकते है 1 2 3 4 5 6 6 5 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 6 5 6 5 6 6 6 6 7 6 6 6 6 7 7 7 8 8 8 8 9 8 8 9 9 9 10 9 10 10 10 10 10 10 10 10 10 11 11 12 12 12 12 12 13 12 12 13 14 14 15 15